सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी रक्षाबंधन दोस्तों, भाइयों एंड बहनों। तो कुछ लोगों के यहाँ तो कल रक्षाबंधन रहा होगा, बट कुछ लोगों के यहाँ आज है, तो आज भी, आज मेरे यहाँ भी है। तो आप लोग बताइएगा आपने किस दिन रक्षाबंधन मनाया है। एंड आज मैं कुछ टॉपिक्स नोट करके लेके आई हूँ कि अब तो बिहार शिक्षक भर्ती जो था उसका एग्ज़ाम तो हो गया, अब आगे क्या करें। मतलब जिनका अच्छे marks बन रहे हैं उन्हें भी अब पढ़ाई छोड़कर बैठना नहीं चाहिए, एंड जिसके कम marks बन रहे हैं उन्हें तो बिल्कुल भी नहीं बैठना है। तो डेली कुछ ना कुछ करते रहना है, तो उसी पे आज बात करेंगे। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा एंड अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका कोशिश करूँगी कि रिप्लाई दे दूँ। तो पहला क्वेश्चन ये है कि अब तक तो हम लोग बिहार शिक्षक भर्ती में ऐसे उलझे पड़े थे, बट उसका अब एग्ज़ाम हो चुका है एंड हो सकता है कुछ दिनों में उसका ओ एम आर जो स्कैन करके अपलोड कर दिया जाए, तो हम लोग एक्चुअली में मिला लेंगे कितना कितना सही था। एक्चुअली ये वीडियो दो दिन तीन दिन पहले आ जाना चाहिए था, बट मेरी जब से पेपर दे के आई हूँ तब से तबीयत जैसे लग रहा है ठीक नहीं है एंड मैं तब से खूब सो रही हूँ। और मैंने भी सोचा चलो एक वीक का खुद को टाइम देते हैं, थोड़ा रिलैक्स कर लेते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा बुरा नहीं गया है, एवरेज गया है, अच्छा गया है कह सकते हैं। तो जब तक आंसर की मैं मैच नहीं कर लेती तब तक ये तो श्योर नहीं हूँ कि हाँ मेरा हो जाएगा, बट जो भी है दिल में ये है कि लग रहा है कि हाँ ठीक ठाक गया है। क्योंकि जिस दिन मैं एग्ज़ाम दे के निकली थी इतना डीमोटिवेशन हुआ था, जबकि मेरा पेपर जो है अच्छा हुआ था, बट क्वेश्चन उनके ऐसे ऐसे था ना कि जैसे लग रहा था कि मेरा एक भी क्वेश्चन सही नहीं हुआ। बट मैंने घर पे आके मैच करा, मतलब अपने ओ एम आर में, अपने बुकलेट में, तो मैंने ऐसे टिक नहीं लगाया था, बट मुझे याद था कि ये क्वेश्चन का आंसर मैंने इस पे लगाया हुआ है, तो इसे मैंने मैच किया तो ठीक ठाक बन रहे हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मेरे कितने marks बन रहे हैं, बट एवरेज कह सकते हैं कि एवरेज marks बन रहे हैं। एवरेज में कितने आ सकते हैं आप लोग निकाल सकते हो। तो अब बात करेंगे कि अब हमें क्या करना चाहिए। हम लोग को तो ऐसे बैठना नहीं है क्योंकि हम एस्पिरेंट हैं। हम एस्पिरेंट बहुत ही ज़्यादा ढीठ होते हैं, एक एग्ज़ाम नहीं निकलता तो दूसरे एग्ज़ाम पे फोकस कर देते हैं। तो हम लोगों के लिए जो ऑप्शन बचे हैं वो हैं अब आर ओ आर ओ के, क्योंकि यूपी के जो लोग हैं वो अब स्पेशली इसी पे नोटिस करेंगे, क्योंकि इसका जो है विज्ञापन आ चुका है एंड कुछ ही दिनों में इसके फॉर्म भी अब भरे जाएंगे। तो इसी पे मेन फोकस सभी का रहेगा। और दूसरा जो रहेगा वो यूपी पीसीएस का है, क्योंकि हम लोगों ने बिहार शिक्षक भर्ती से जो धक्के खाए हुए हैं, उन्होंने बोला था कि N C R T S C R T से देंगे, बट उनका दिया तो उन्होंने एस सी आर टी से। मैंने कई क्वेश्चन नोट किए, क्लास एट से मैंने कई क्वेश्चन देखे थे, और इसीलिए बट उन्होंने एस सी से तो क्वेश्चन बनाया था, बट उनका जो लेवल था वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड उसका रखा था, जिससे हम लोगों को लगा कि आउट ऑफ syllabus आया है, बट वो क्वेश्चन आउट ऑफ syllabus नहीं था, उन्होंने एस सी से ही दिया है। आप लोग मैच भी कर सकते हो। मैंने कई क्वेश्चन मैच करे, क्लास एट से वो साइंस वाला क्वेश्चन आया था, मैंने वो वाला क्वेश्चन देखा जिसमें ये भूकंप वाला था कि मतलब नहीं बिजली वाला था, बिजली जब कड़के आसमान में तो हमें क्या करना चाहिए, तो उसमें ये ऑप्शन मतलब थ्योरेटिकल पार्ट में दिया हुआ था कि हमें छोटे वृक्ष के नीचे बैठ जाना चाहिए या खड़े रहना चाहिए। तो ये वाला क्वेश्चन तो मेरा वैसे गलत हो चुका है, बट मैंने आया देखा एस सी के बुक में तो उसमें लिखा था कि छोटे वृक्ष के नीचे हमें खड़े हो जाना चाहिए। तो मेरे दिमाग में तो ये नहीं आया था छोटे वृक्ष के नीचे, मैंने अक्सर पढ़ा हुआ था हाँ वृक्षों के नीचे खड़े होना चाहिए, बट मुझे पता नहीं क्या उस टाइम दिमाग में चल रहा था। तो ये वाला क्वेश्चन उसमें था। और हिस्ट्री का मैंने क्लास एट से देखा था, उसमें वो जो बुक वाले क्वेश्चन पूछे हुए थे, तो हिस्ट्री की बुक आप क्लास एट्थ का उठा के देखें ना, एकदम लास्ट में वो क्वेश्चन दिया हुआ है। मुझे वो क्वेश्चन अभी याद तो नहीं है कि कौन सा बुक वाला था, बट मैंने कई क्वेश्चन ऐसे नोटिस करे हैं। तो इससे हमें सीख लेके यू पी पी सी एस और आर ओ आर ओ में आगे बढ़ना चाहिए कि हमें जो है बहुत डिटेल में अगर छोटी वैकेंसी के लिए पढ़ना है तो आपको बड़ी वैकेंसी के बुक्स आपको अभी से फॉलो करने पड़ेंगे। भले ही आप शिक्षक भर्ती की तैयारी यूपी की सुपर tet के लिए तैयारी कर रहे हो या फिर डी ट्रिपल एस बी की तैयारी कर रहे हो, अगर आप डी ट्रिपल एस बी की तैयारी करो तो आपको एस एस सी लेवल की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। एंड अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो तो आपको U P P C S R O R O का पूरा syllabus डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, तभी जाके ऐसे हो पाएगा। एंड आपको डेली के study routine में रखना है मैथ्स और रीजनिंग, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम हो मैथ्स और रीजनिंग आते ही आते हैं। तो आप अपना time management के हिसाब से एक घंटे मैथ और एक घंटे रीजनिंग रख सकते हो। एंड मैंने भी अपने इसमें रखा हुआ है एक घंटे मैथ डेली का, एक घंटे रीजनिंग। एंड अब मैं कल से मेरा study vlog आएगा तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं स्टार्टिंग से छः घंटे की पढ़ाई करूँ एंड उसमें जीएस के कुछ पार्ट रखूँ and current affair daily note करूँ, चाहे जहाँ से भी आप करंट अफेयर डेली पढ़िए, क्योंकि कुछ लोग हैं जो pet का भी फॉर्म भरेंगे तो उसमें भी पूछेगा। एंड अभी मेरा असिस्टेंट ऑफिसर का एग्ज़ाम था तो मैं नहीं गई थी देने, जो बिहार के जस्ट बाद था, तो मैंने इग्नोर कर दिया, जाने दो नहीं जाऊंगी, क्योंकि उसमें टाइपिंग भी था। एंड मैं अदर एग्ज़ाम पे फोकस न करके मैं अब सिर्फ यू पी पी सी एस और आर ओ आर ओ पे खुद को रखना चाह रही हूँ, क्योंकि जब मैं इसकी प्रिपरेशन करती हूँ तो मेरा और छोटे जो भी एग्ज़ाम हैं वो क्लियर हो सकते हैं। बट ये बात है कि मैं एस एस सी लेवल के क्वेश्चन एग्ज़ाम नहीं देती हूँ। अब मैंने स्टार्टिंग में दिया था, बट मुझे अब जाके रियलाइज़ हुआ कि वो सब देने के लिए मेरे लिए वेस्ट ऑफ टाइम है मेरा। मैं इधर उधर भटक न करके अपना एक एग्ज़ाम पे फोकस करती हूँ, जो मेरा एम है यूपीपीसीएस का, तो सिर्फ उसी पे नोटिस करते हैं एंड उसी को अपना टारगेट बना के उसी को तैयारी करते हैं। तो अब से जो आएगा मेरा व्लॉग वो रहेगा यूपीपीसीएस और आर ओ आर ओ के लिए। तो मुझे लगता है यूपीपीसीएस का जो क्वेश्चन रहता है वो टू द फैक्ट रहता है, नोट्स से उठाया, बुक से उठाया, डायरेक्ट उन्होंने क्वेश्चन दे दिया। बट आर ओ आर ओ का जो रहता है वो हमेशा नए क्वेश्चन बनाते हैं। जैसे मैंने आपको पहले BPSC हमेशा नए क्वेश्चन बना के लाता है, कुछ क्वेश्चन नए रहते हैं, कुछ क्वेश्चन रिपीटेड रहते हैं। इसी तरह से आर ओ आर ओ का मैंने 2021 वाला दिया था, तो मुझे उसमें बहुत सारे क्वेश्चन नए मिले जो हमेशा वो नए उठा के लाता है कहीं ना कहीं कोने से खोज के। तो उसके लिए ज़्यादा ये रहेगा कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बुक से अपनी दोस्ती कर लें, यूट्यूब के वीडियोस के चक्कर में ना पड़ें और ख़ुद से मेहनत करें, स्ट्रगल करें और मार्केट से बुक ख़रीद के लाएं। मतलब यूट्यूबर का आप देख सकते हैं उन्होंने कौन सी बुक बताया है पढ़ने के लिए, ये आप सर्च कर लीजिएगा एंड उसको फिर अपने से पढ़ाई करिएगा कि हाँ ये बुक इन्होंने बताई है तो मार्केट से ख़रीद के लाइए, उसको खुद से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, खुद से पढ़िए एंड खुद से नोट्स बनाइए अगर आप बना सकते हैं तो। ये नहीं कि आप बुक खरीद के लाएँ और फिर पहले यूट्यूब से पढ़ रहे हैं फिर खुद से पढ़ रहे हैं, तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। आप बुक लाइए, खुद से उससे दोस्ती करिए बुक से, अगर आप पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगी। एंड मैं भी ज़्यादा प्रेफर करती हूँ कि मैं बुक से पढ़ूँ, बट बिहार शिक्षक भर्ती में एंड टाइम पे मैंने एक हफ्ते तक लगभग बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे डिपेंड हो गई थी मैं, और मुझे लगता है ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी क्योंकि उससे क्वेश्चन तो मैक्सिमम आए ही नहीं थे जो मैंने पढ़े थे लास्ट के एक वीक दस दिन में यूट्यूब से। तो अगर मैं नोट्स से पढ़ी होती तो बुक से पढ़ी होती तो बहुत सारे क्वेश्चन और सही हो सकते थे, बट ऐसा नहीं हुआ क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन उन्होंने <laughs> नए भी रखे थे इस वजह से। बट कोई नहीं, जो हम स्ट्रगल करते हैं, पढ़ाई करते हैं, वो कभी ज़ाया नहीं जाती है। तो यही सोच के तो यही नेक्स्ट टारगेट रहेगा कि आर ओ आर ओ की आप तैयारी कर सकते हो, यू पी पी सी एस की प्रिपरेशन कर सकते हो and D triple S B भी आने वाला है पी आर टी का, तो उसका आप प्रिपरेशन कर सकते हो। एंड अभी हम लोग के लिए सुपर tet का कोई चांस तो नहीं दिख रहा है कि आएगी वैकेंसी। अगर आती है तो आप यू पी पी सी एस की प्रिपरेशन करके उसमें फाइट कर सकते हो, आपको कोई वो नहीं रहेगा कि हाँ ये syllabus छूट रहा है। अगर हो सकता है नया आयोग बना है तो वो syllabus भी चेंज करेंगे हम लोग का जो भी रहेगा, क्योंकि नया आयोग बना है तो वो syllabus चेंज करेंगे, पैटर्न भी चेंज करेंगे जहाँ तक मुझे लगता है। और हो सकता है मे बी माइनस मार्किंग भी रख सकते हैं, ये मेरा मानना है। बट अब वो लोग क्या करेंगे वो लोग जाने। बट ये आप सीख लीजिए कि बिहार शिक्षक भर्ती अगर इन्होंने रखा है तो बिहार शिक्षक भर्ती जैसे एक आयोग क्वेश्चन टफ बनाती है ना, तो उसका देख के अदर आयोग भी यही ट्राई करते हैं कि मैं भी क्वेश्चन ऐसे ही रखूं, तो वो भी थोड़ा-थोड़ा अपना सीख लेते होंगे अपने में। बट आपको भी यही मान के चलना है कि अगर आप सुपर tet की तैयारी कर रहे हो तो आपको सुपर tet की बुक से नहीं पढ़ना है, आपको UPPCS के बुक से पढ़ाई करनी है, खुद को ऊंचा बनाना है। क्योंकि ये कहावत है ना, अगर आपको आसमान तक जाना, मतलब आपको छत तक जाना है तो आपको आसमान तक जाना पड़ेगा। तो बस यही है। तो मिलेंगे आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में। अब मेरा डेली का study vlog आएगा तो आप लोग देखना मत भूलिएगा। एंड जिस दिन भी ओ एम आर आंसर की आ जाती है स्कैन होके, तो मैच करके मैं अपना ओरिजिनल बताऊंगी कि मेरे कितने marks बन रहे हैं। और जहाँ तक cut off की बात है तो cut off में भी कम जाए, बट देखो क्या होता है क्या नहीं होता है, क्योंकि इसमें बीएड वाले कभी बाहर किए जा रहे हैं कभी अंदर किए जा रहे हैं, तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि उनका क्या होगा क्या नहीं होगा। तो बट उन्होंने जो भी एग्ज़ाम दिया है वो भी उदास ना हो, बस अपनी प्रिपरेशन करते रहें, आज नहीं तो कल कहीं ना कहीं हो ही जाएगा। तो मिलेंगे आपसे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वीडियोस को लाइक तो कर ही दीजिए फ्रेंड्स, आप लोग वीडियोस को लाइक नहीं करते हो।